दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा WILDSTONE के एक BADASS सीरीज के तीन प्रीमियम परफ्यूम्स के बारे में, wild stone whisky, wild stone cigar और wild stone ammo. नमस्कार दोस्तों, Perfume Route में आप सबका फिर से स्वागत है। मेरा नाम है हरप्रीत सिद्धू। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि WILDSTONE के परफ्यूम और बॉडी परफ्यूम, इनकी जो फ्रेगरेंस होती है काफ़ी डिफरेंट और अच्छे स्मेल करने वाली फ्रेगरेंस होती है। तो मेरे कुछ ऐसे सज्जन दोस्त जो WILDSTONE के ऑलरेडी परफ्यूम यूज़ कर रहे हैं, वो इनकी फ्रेगरेंस के बारे में जानते हैं। मैं भी दोस्तों WILDSTONE के काफ़ी परफ्यूम यूज़ करता हूँ और ज़्यादातर दोस्तों मेरे से अगर कोई पूछता है कि बजट में कोई प्रीमियम फ्रेगरेंस के बारे में बताओ, तो मैं सबसे पहले WILDSTONE के परफ्यूम्स के बारे में ही बताता हूँ। पर इस बार इनके BADASS सीरीज़ के तीनों परफ्यूम्स बहुत ही प्रीमियम हैं। तो BADASS का मतलब अगर मैं देसी भाषा में कहूँ, कुछ हटके, कुछ यूनिक, तो कुछ ऐसी डोमिनेटिंग पर्सनैलिटी जिसका एक इंटेंस लुक हो, जिसको देख के लोग डरते हैं पर उनसे इंस्पायर्ड होके उनके जैसा बनने की कोशिश करते हैं। तो इन तीनों परफ्यूम्स के अंदर एक ऐसी ही यूनिकनेस है और सेंट क्वालिटी ऐसी है जैसे महंगे महंगे परफ्यूम्स के अंदर होती है। पर ये जो परफ्यूम है दोस्तों बिल्कुल आपके बजट में है। तो ये तीनों फ्रेगरेंसेस ऐसी हैं कि इनको अगर आप एक बार लगा के लोगों के बीच चले जाएंगे तो लोग भी ऐसी पर्सनैलिटी को याद रखते हैं, ऐसी पर्सनैलिटी जो उनके दिलों और दिमाग पे बिल्कुल घर कर जाए, वहाँ पे सेट हो जाए। बाकी इनके परफ्यूम्स के बारे में बताने से पहले आपको पहले इनकी प्रेजेंटेशन दिखाता हूँ। तो बॉटल इनके परफ्यूम्स की अगर आप देखेंगे तो बहुत ही प्यारी है, बहुत ही प्रीमियम लुक देती है। तो फ्रॉस्टेड ग्लास के अंदर आपको इनकी बॉटल मिल जाएगी। बॉटल जो है एक सॉलिड कांच की बॉटल है, सॉलिड ग्लास की बॉटल है, जिसके अंदर आप इसका एक जूस भी देख सकते हैं, लिक्विड भी देख सकते हैं परफ्यूम। तो सेम फ्रंट पे आपको WILDSTONE का ब्रांडिंग मिल जाएगी और उसके नीचे ऑयल कंसंट्रेशन लिखा है जो इसके अंदर यूज़ किया गया है, ऑदे परफ्यूम। और बिल्कुल साइड पे आपको दिखाई देगा परफ्यूम का नाम लिखा है जो कि है WHISKY। और इसका अगर आप कैप देखेंगे तो कैप जो है प्लास्टिक का है, एक अच्छे सॉलिड प्लास्टिक में आपको कैप मिल जाएगा जिसके ऊपर गोल्डन से फिनिशिंग की है और एटमाइजर भी आपको गोल्डन में मिल जाएगा। स्प्रे इसका अगर हम देखेंगे तो स्प्रे भी काफ़ी सुंदर है, काफ़ी सही स्प्रे करता है। तो सेम बाकी के जो दो परफ्यूम्स हैं वो भी इसी टाइप की बॉटल में है, सिर्फ कलर का फ़र्क आपको मिलेगा। और बॉटल की साइड पे भी अगर आप देखेंगे ध्यान से तो यहाँ पे भी आपको एमआरपी मिल जाएगी। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इस परफ्यूम के बारे में। इसका नाम है WHISKY। तो जैसे इस परफ्यूम का नाम है WHISKY, तो ये परफ्यूम बिल्कुल अपने नाम के हिसाब से मैच करता है। तो सिर्फ ये परफ्यूम नहीं दोस्तों, बाकी के दोनों परफ्यूम भी अपने नाम के हिसाब से मैच करते हैं। तो जैसे बड़े-बड़े डिज़ाइनर परफ्यूम होते हैं, तो इस परफ्यूम के अंदर जो फ्रेगरेंस है दोस्तों, इसकी जो खुशबू है मुझे भी कुछ वैसी ही लगती है। सेम इसके अंदर भी वैसा ही एक एलिगेंस है, एक लग्जरी फील भी मुझे इस परफ्यूम के अंदर मिलता है।
तो इसकी फ्रेग्रेंस एक वार्म और वुडी टाइप की फ्रेग्रेंस है, जिसके अंदर आपको बहुत ही सुंदर ब्लेंड मिलेगा कॉनियक के साथ WHISKY और नटमेग का। ऐसी जो फ्रेग्रेंस होती हैं किसी बड़े सेलिब्रेशन इवेंट में यूज़ करने के लिए बेस्ट रहती हैं, आउटडोर फंक्शन के लिए या फिर वेडिंग के लिए, ठंडे मौसम में यूज़ करने के लिए ये परफ्यूम एक बेस्ट ऑप्शन है। इमेजिन करिए कि आप किसी बड़े सेलिब्रेशन इवेंट में जा रहे हैं या फिर वेडिंग में जा रहे हैं और आपने ब्लैक सूट पहन रखा है और उसके साथ आपने ये परफ्यूम लगाया है, तो ये परफ्यूम बिल्कुल आपको फिर तब मैच करेगा। तो या फिर ये परफ्यूम मैं किसी बड़े सेलिब्रिटी पर्सनैलिटी के साथ मैच करूं तो वो है मिस्टर ऋतिक रोशन। और मान लीजिए कि अगर वो किसी बड़े सेलिब्रेशन इवेंट में जा रहे हैं शाम के समय और लोग उनको नोटिस कर रहे हैं ऐसी पर्सनैलिटी को, तो ये परफ्यूम उस टाइप का है। और WILDSTONE का ये WHISKY परफ्यूम परफॉर्म भी बहुत बढ़िया करता है। इसका जो प्रोजेक्शन है आपको शुरू के दो से लेकर तीन घंटे तक का अच्छा प्रोजेक्शन मिलेगा और इस परफ्यूम से आपको लास्टिंग भी बढ़िया मिलने वाली है, क्योंकि इस परफ्यूम के साथ साथ इनके बाकी जो दो परफ्यूम है उनके अंदर भी ऑयल कंसंट्रेशन आपको EDP मिलने वाला है। तो लास्टिंग इस परफ्यूम से आपको छः से लेकर आठ घंटे तक की लास्टिंग आराम से मिलने वाली है। तो WILDSTONE का अगला जो परफ्यूम है उसका नाम है सिगार। तो ये परफ्यूम भी अपने नाम के हिसाब से बिल्कुल मैच करता है। इसके अंदर आपको एक स्पाइसी और स्मोकी टाइप की फ्रेग्रेंस मिलेगी। तो जैसे इस परफ्यूम का नाम है सिगार, तो इसके अंदर आपको रॉ टोबैको की फ्रेग्रेंस के साथ पचूली, जेरेनियम और मस्क का बहुत ही सुंदर एक कॉम्बिनेशन मिलने वाला है। नाम से आपको लग रहा होगा कि इस परफ्यूम का नाम सिगार है तो इसके अंदर वो सिगरेट वाली एक बैड स्मेल होगी। नहीं दोस्तों, वैसा कुछ नहीं है। इसके अंदर जो नोट्स है दोस्तों वो रॉ टोबैको के साथ एक रिच नोट यूज किए गए हैं। खुशबू बहुत प्यारी है। तो इसमें रॉ टोबैको के साथ लेमन और बेसिल का एक बहुत ही सुंदर ब्लेंड है, जिसके अंदर आपको बहुत ही सही तरीके से एक बैलेंस तरीके से एक फ्लोरल टोन भी मिल जाएगी। तो इस परफ्यूम को आप पूरा साल यूज कर सकते हो, कैजुअल मीटिंग के लिए, बिजनेस कैजुअल मीटिंग के लिए, इवनिंग के समय यूज करने के लिए ये एक बेस्ट ऑप्शन है। आप इमेजिन करो ऐसी पर्सनैलिटी जिसने एक बेज कलर की जीन्स या चीनोस पहन रखी है, उसके साथ उसने लेदर बूट पहने हैं और उसने वाइट शर्ट या वाइट चेक शर्ट पहन रखी है और ये परफ्यूम उसने लगाया है दोस्तों। इवनिंग के समय ये परफ्यूम उसको बिल्कुल मैच करेगा। तो या फिर मैं ये परफ्यूम भी किसी बड़े सेलिब्रिटी पर्सनैलिटी के साथ मैच करूं तो मुझे ऐसे लगता है कि वो पर्सनैलिटी है यश। जब इस एक्टर की उसकी मूवी के अंदर एंट्री होती है तो आसपास के जो लोग हैं उसके इंटेंस लुक से डर जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों कि उसकी पर्सनैलिटी किस टाइप से है। तो ये परफ्यूम उसको बिल्कुल मैच करता है। तो इस परफ्यूम की परफॉर्मेंस भी बहुत बढ़िया है। इसका प्रोजेक्शन आपको एक से लेकर दो घंटे तक का अच्छा प्रोजेक्शन मिलेगा। इस परफ्यूम से लास्टिंग भी आपको छः से लेकर आठ घंटे तक की लास्टिंग आराम से मिलने वाली है और इस परफ्यूम को आप इवनिंग के समय पूरा साल यूज़ कर सकते हैं। तो WILDSTONE का अगला जो परफ्यूम है उसका नाम है ammo. तो इसकी जो फ्रेगरेंस है, इसके अंदर आपको वुडी और स्पाइसी टोन के साथ एरोमेटिक टोन भी मिलेगी। तो जैसे इस परफ्यूम का नाम है ammo, तो इस परफ्यूम के अंदर जैसे बारूद के जलने के बाद जो एक फ्रेगरेंस मिलती है, उसका कॉम्बिनेशन आपको इस परफ्यूम के अंदर मिल जाएगा, जिसको बहुत ही सही तरीके से ब्लेंड किया गया है बाकी और रिच नोट्स के साथ। तो हो सकता है कि बारूद के जलने के बाद की जो एक फ्रेगरेंस होती है, कई लोगों को वो पसंद ना आए, पर WILDSTONE ने इस परफ्यूम के अंदर बहुत ही सही तरीके से काम करा है। जैसे कि गन पाउडर, उसके जलने के बाद की जो खुशबू होती है उसको ब्लेंड किया गया है बाकी और रिच नोट्स के साथ। तो ये एक बहुत ही सुंदर ब्लेंड है। तो इस परफ्यूम के अंदर काली मिर्च मतलब पेपर और उसके साथ रोजमेरी, जिसके अंदर आपको कश्मीर का एक बहुत ही सुंदर टोन मिलने वाला है, वुडी और पचूली और मस्क के टोन के साथ। तो ऐसी जो फ्रेगरेंस होती हैं पार्टी में यूज़ करने के लिए एक बेस्ट ऑप्शन होती है, क्योंकि जब आप पार्टीज़ में जाते हो, आप क्या, मुझे ऐसे लगता है कि हर कोई यही चाहता है कि वो सबसे अलग और यूनिक दिखे। तो ये परफ्यूम भी एक यूनिक स्मेल करता है। अगर आपने दाढ़ी मूछें रखी हैं और इंटेंस लुक है आपका, पार्टीज़ में जाना अगर आपको अच्छा लगता है, ब्लैक ड्रेस पहनना तब आपको अच्छा लगता है, तो ये परफ्यूम तब आपको बिल्कुल मैच करेगा। और इस परफ्यूम को भी अगर मैं किसी सेलिब्रिटी के साथ मैच करने की कोशिश करूं तो मुझे ऐसे लगता है कि विजय थालापति और अल्लू अर्जुन, तो ये परफ्यूम उस पर्सनैलिटी टाइप की एक फ्रेगरेंस है, एकदम मैस्कुलिन या अल्फा मेल टाइप। तो इस परफ्यूम को आप पूरा साल यूज़ कर सकते हैं। इवनिंग के समय पार्टीज़ के लिए ये एक बेस्ट ऑप्शन है। वैसे दोस्तों पार्टीज़ जो होती हैं चार पाँच घंटे के अंदर ओवर हो जाती हैं, पर फिर भी इस परफ्यूम से जो आपको लास्टिंग है वो छः घंटे तक की लास्टिंग आराम से मिलने वाली है। और इसका जो प्रोजेक्शन आपको एक से लेकर डेढ़ घंटे तक का एक अच्छा एक मॉडरेट प्रोजेक्शन आपको आराम से इस परफ्यूम से मिलने वाला है। तो मेरे हिसाब से WILDSTONE के ये तीनों परफ्यूम्स एक बेस्ट ऑप्शन है। अगर आप बजट के हिसाब से एक प्रीमियम फ्रेगरेंस सर्च कर रहे हैं तो भी, और अगर आप ओकेजन्स के हिसाब से फ्रेगरेंस सर्च कर रहे हैं तो भी, और अगर आप इन तीनों परफ्यूम्स को खरीदना चाहते हैं तो इनका जो प्राइस है अगर आप इनके बॉक्स के ऊपर देखेंगे तो एमआरपी जो है आपको सेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़ मिलेगी हंड्रेड एम एल की बॉटल के लिए। ऑनलाइन अगर आप चेक करेंगे दोस्तों तो हो सकता है किसी अच्छी डील या किसी अच्छे ऑफर के अंदर ये तीनों परफ्यूम्स आपको इनकी वेबसाइट फ्लिपकार्ट, अमेजोन के ऊपर मिल जाएं। तो अगर आप ये तीनों परफ्यूम्स खरीदना चाहते हैं दोस्तों, इनका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां जाके इन परफ्यूम्स को अभी खरीद सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये रिव्यू आपको कैसा लगा, ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और मुझे ये भी बताना दोस्तों कि अगर आप ऑलरेडी WILDSTONE का कोई परफ्यूम यूज़ कर रहे हैं तो आपका एक्सपीरियंस उसके साथ कैसा रहा। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए।